हे गाइस, मेरा नाम तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. आज हमारे पास है Realme का बड्स क्यू फाइनली यहाँ पे आ चुका है। मैंने इसे प्री ऑर्डर करा था, बट गाइस यहाँ पे प्री ऑर्डर वाला जो है अभी तक डिलीवर नहीं हुआ है, शायद आज शाम तक डिलीवर हो जाएगा। जब मैं ये शूट कर रहा हूँ तब तक जो है डिलीवर नहीं हुआ है, तो मैंने जो है अमेजोन से बैकअप के लिए ऑर्डर कर लिया था। तो गाइस ये जो है अमेजोन का पैकेज, इसको जो है मैं यहाँ पे जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है realme buds q2, इसको रखते हैं साइड में। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ऊपर लिखा हुआ है realme buds q2, अच्छा खासा इमेज दिया हुआ है। लेफ्ट साइड में यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हुई है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन, 28 आवर्स का टोटल प्लेबैक टाइम, 10 mm के डायनेमिक बेस बूस्ट ड्राइवर्स, और राइट साइड में लिखा हुआ है 88 ms super low latency gaming mode, transparency mode आपको देखने को मिलता है, dual mic noise cancellation for call. तो इसमें जो है आपको ANC दिया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। पीछे की तरफ अगर मैं बात करूं MRP की, तो गाइस MRP लिखा हुआ है तीन हज़ार पाँच सौ रुपये, बट मुझे ये जो है अमेजॉन डॉट इन से मिल गया था दो हज़ार पाँच सौ रुपये का। तो गाइस इसको जो जल्दी से मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सील दिया हुआ है। पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया रहती है यहाँ पे Realme वालों की, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलता है यहाँ पे सबसे पहले केस, यह आ गया केस बाहर। उसके बाद जो है ईयरबड्स अलग-अलग दिए गए हैं, इस बार ईयरबड्स को भी ले लेते हैं बाहर। और जो है आपको बॉक्स के अंदर देखने को मिलता है कुछ डॉक्यूमेंटेशन, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है कुछ डॉक्यूमेंटेशंस। और आपको देखने को मिलता है कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स, और आपको देखने को मिलता है एक येलो कलर के सिग्नेचर का इनका जो है Realme का USB type C cable. तो गाइस ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं बॉक्स के अंदर। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है Realme का buds q2। इसके लिए यार कहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वेट किया है काफ़ी लोगों ने। मैंने यहाँ पे जो है स्पेशली बोला था कि वेट करो, Realme का buds q2 आने वाला है। तो गाइस यहाँ पे जो फिनिशिंग है बड्स के यहाँ पे केस की, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। पिछले बार से यहाँ पे थोड़ा सा छोटा है, पिछले बार थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा था, और शेप भी यहाँ पे चेंज करा गया है इस बार केस का। और यहाँ पे इस बार थोड़ा सा ज़्यादा नेचुरल पत्थर जैसा लग रहा है, स्टोन जैसा लग रहा है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इसको ओपन करने की, तो गाइस इस बार जो हिंज है उसको डेफिनेटली यहाँ पे इंप्रूव करा गया है। पाँच सौ रुपये यहाँ पे एक्स्ट्रा बढ़ा करके मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने जो है बिल्ड क्वालिटी पे इन्वेस्ट करा है। थोड़ा थोड़ा सा हिंज यहाँ पे अच्छा लग रहा है, बट थोड़ा सा हिंज जो है अभी भी लूज है। बाकी हिंज की क्वालिटी मुझे यहाँ पे ओपन क्लोज करने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। यहाँ पे आपको जो है एक मैग्नेट भी दिया गया है, तो ये जो है काफ़ी बढ़िया चीज़ है। इस बार जो है बड्स में आपको देखने को मिलता है एक क्रोमैटिक डिज़ाइन, या फिर मैं कहूँ एक रेनबो टाइप का डिज़ाइन यहाँ पे टच पैनल के ऊपर। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ब्लू ब्लू सा जो है चीज़ देखने को मिलेगा। मुझे जो है यहाँ पे ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है, थोड़ा सा यहाँ पे ब्लू टिंट सा दिखता है ईयरबड्स में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इसको केस में रख के देखते हैं, मैग्नेट्स यहाँ पे दिए गए हैं तो काफ़ी अच्छे तरीके से जो है ये केस में बैठ जाते हैं। इनको तुरंत केस में रखते ही जो है ये चार्ज होने लगते हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ जो है आपको एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। पीछे की तरफ आपको जो है एक यूएसबी टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, जिससे जो है आप इसे चार्ज कर सकते हैं। अंदर की तरफ जो है आपको एक रीसेट का बटन देखने को मिलता है, जिससे जो है आप इसे रीसेट कर सकते हैं अगर आपको जो है दूसरे कोई फोन में यहाँ पे इसे कनेक्ट करना है तो। ओवरऑल जो है बिल्ड क्वालिटी तो मुझे काफी ज्यादा बढ़िया लगी है, बट गाइज यहाँ पे जो ऊपर का फिनिशिंग है वो थोड़ा सा अलग है और नीचे की फिनिशिंग है वो थोड़ी सी अलग लग रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा कलर में डिफ्रेंशिएट लग रहा है मुझे। यहाँ पे इस साइड का जो है ऊपर का जो लिड है उसका थोड़ा सा लाइटिश लाइट थोड़ा सा यहाँ पे है ब्लैक, और जो नीचे वाला है वो थोड़ा सा यहाँ पे जो है फुल ब्लैक है। तो ये जो चीज़ है वो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे लगी है। बाकी जो है ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर दी गई है पिछले बार से, थोड़ा सा यहाँ पे पाँच सौ रुपये इंक्रीज किया गया है, इसी हिसाब से जो है यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी पिछले बार से इंप्रूव करी गई है। वहीं पर अगर मैं बात करूँ यार यहाँ पे बड्स के बिल्ड क्वालिटी की, तो बड्स जो है यहाँ पे ये भी आपको जो है प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी के साथ देखने को मिलते हैं। हालांकि दोस्तों इसका शेप जो है वो हल्का सा चेंज करा है और बाहर का जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो डिजाइन भी है चेंज करा हुआ है। ओवरऑल इसको मैं बिल्ड क्वालिटी में रेटिंग देना चाहूंगा 4.5 आउट ऑफ 5। अच्छा लगा है मुझे इसका बिल्ड क्वालिटी। हालांकि दोस्तों पाँच सौ रुपये यहाँ पे इंक्रीज कर दिया गया तो थोड़ा सा और यहाँ पे अच्छा हो सकता था। जब मैं वीडियो बना ही रहा था तो गाइस यहाँ पे जो है Realme का भी जो पैकेज है वो डिलीवर हो ही चुका है। तो गाइस इसको भी मैं जो है जल्दी से अनबॉक्स कर लेता हूँ। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास दोनों भी कलर आ चुका है। अब गाइस दोनों को जो है मैंने आप देख सकते हैं बाजू बाजू में रखा हुआ है। मुझे जो है पर्सनली यहाँ पे ग्रे वाला ज़्यादा प्रीमियम फील हो रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे जो है प्राइस के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही प्रीमियम फील हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि कुछ पाँच छः हज़ार रुपये का ईयरफोन है। यहाँ पे जो प्रीमियम फिनिशिंग दी गई है ग्रे या फिर मैं कहूँ व्हाइट कलर में, वो थोड़ा सा ज़्यादा है as compare to black. Black जो है बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल फील हो रहा है, बट गाइस यहाँ पे जो ये ग्रे वाला है ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम फील हो रहा है। पता नहीं क्यों यहाँ पे फिनिशिंग जो है वो थोड़ी सी अलग दी गई है, मैट फिनिशिंग दी गई है। और ओवरऑल जो है यहाँ पे ईयरबड्स भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पे आपको रेनबो फिनिशिंग देखने को मिलती है। ब्लैक वाले में जो है सिर्फ आपको एक ब्लू कलर का टिंट देखने को मिलेगा, वहीं पे जो ये ग्रे वाला है इसमें आपको पूरा जो है एक रेनबो कलर का जो है ये देखने को मिलने वाला है। तो गाइस ये जो है मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है ग्रे वाला। आगे बढ़ते हैं कनेक्टिविटी के साथ। कनेक्टिविटी में जो है इसमें आपको देखने को मिलता है ब्लूटूथ 5.2। अब जो है ब्लूटूथ 5.2 जो है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। 2500 रुपीज में जो है Realme ने यहाँ पे काफी अच्छा काम करा है ब्लूटूथ 5.2 दे करके। ये जो है आपको इंस्टेंट पेयरिंग के साथ देखने को मिलता है। तो जल्दी जल्दी से जो है इसको पेयर करता हूं अपने फोन के साथ। तो गाइस यहाँ पे जो है आपको गूगल का फास्ट पेयरिंग देखने को मिलता है। जैसे ही मैंने जो है यहाँ पे लिड ओपन करा, यहाँ पे Realme का नार्जो है ये, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें जो है मुझे पॉपअप आ गया था। डिवाइस कनेक्ट भी यहाँ पे हो चुका है, काफी फास्ट यहाँ पे कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। अब जो है सिर्फ मुझे यहाँ पे निकाल करके अपने कान में लगा लेना है। तो गाइस इसको मैं जो है पहन रहा था तभी मुझे एक चीज यहाँ पे नोटिस हुई है।
जो ब्लैक वाला है उसका यहाँ पे ईयरबड जो है ये आप देख सकते हैं, ये जो ईयर टिप है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, और जो ग्रे वाला है या फिर कहते हैं जो ब्लैक वाइट वाला है उसका जो ईयर टिप है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ये जो ग्रे वाला है इसका जो ईयर टिप है यहाँ पे अच्छे तरीके से फिट नहीं हो रहा, ये आपके कानों से जो है, मेरे कानों से जो है ये बहुत ही ज़्यादा जल्दी से स्लिप हो जा रहा है। जैसे ही मैं इसे पहन रहा हूँ ये अपने आप धीरे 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 बाहर आ जा रहा है। वहीं पे जो मैं अगर बात करूँ ब्लैक कलर की, तो इसको मैं जैसे ही पहन रहा हूँ ये जो है काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रिप ले ले रहा है। यहाँ पे जो ग्रिप दी गई है यहाँ पे इस ईयर टिप्स में वो काफ़ी अच्छे तरीके से फिट हो रहा है ब्लैक वाला।
एक छोटा सा अपडेट देना चाहूँगा यहाँ पे फिटिंग के बारे में। यहाँ पे जो है मैंने इसका ईयर टिप्स चेंज करा और जो छोटे वाला ईयर टिप है वो यहाँ पे ट्राई करके देखा है। तो अभी जो छोटा वाला ईयर टिप है वो अच्छे से फिट हो रहा है और ये जो चीज़ है अब जो है फिक्स हो चुकी है मेरे लिए और बाकी लोगों के लिए मैंने यहाँ पे ट्राई करा है, उन लोगों के लिए भी ये जो फिटिंग है वो फिक्स हो चुकी है।
ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा फाइव आउट ऑफ फाइव, क्योंकि यार यहाँ पे जो है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में इंस्टेंट पेयरिंग, गूगल पेयरिंग और साथ ही साथ जो है यहाँ पे आपको ब्लूटूथ फाइव डॉट टू भी देखने को मिल जा रहा है, जो कि बहुत ही इंस्टेंटली यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। चलिए जल्दी से इसका जो है साउंड क्वालिटी देख लेते हैं। इसमें आपको दस एम एम के ड्राइवर्स देखने को मिलते हैं, जो कि यहाँ पर Realme वालों ने कहा है एक बेस्ट बूस्ट ड्राइवर है। चलिए जल्दी से मैं यहाँ पे कुछ गाने वगैरह सुनता हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पे बताता हूँ इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने इसको कुछ गाने वगैरह सुने हैं और गाइस मुझे जो है इसका आवाज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। यहाँ पे जो टेन एम एम के ड्राइवर्स है सही में काफ़ी तरीके से अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे इन्होंने ट्यून करा हुआ है। हाइज मिड्स एंड लोज तीनों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, बेस भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी लगी है मुझे। बट यार यहाँ पे जो नॉइज़ कैंसिलेशन है वो कुछ खास काम करता हुआ नहीं दिखा है। वो उसका कारण ये एक हो सकता है कि इसके जो ईयर टिप्स है वो कुछ अच्छे खासे यहाँ पे नहीं दिए गए हैं। इस बार जो है यहाँ पे Realme वालों ने थोड़ा सा प्राइस कटिंग या फिर जो बोलते हैं यहाँ पे कॉस्ट कटिंग करी है यहाँ पे ईयरबड्स में या फिर कहूँ ईयर टिप्स में, इनमें से थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग की गई है यहाँ पे। इनके कारण जो है थोड़ा सा नॉइज़ कैंसिलेशन में फ़र्क पड़ रहा है। और गाइस एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन भी जो है उतना कुछ खास काम करता हुआ नहीं दिखा है। यहाँ पे जो ये नॉर्मली फ़ैन का आवाज़ कैंसिल आउट नहीं कर पा रहा था, तो बाकी जो है ये बाकी ट्रैफिक वगैरह का आवाज़ तो बिल्कुल भी कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। बट ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में जो है मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। बेस काफ़ी अच्छी है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से। ज़्यादा बूमी बेस तो नहीं है बट गाइस बैलेंस बेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और ओवरऑल इसको मैं साउंड क्वालिटी में रेटिंग देना चाहूँगा फोर आउट ऑफ फाइव। थोड़ा सा और मैं यहाँ पे अच्छा एक्सपेक्ट कर रहा था। और एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन में स्पेशली स्पेशली जो है यहाँ पे ज़्यादा जो है उम्मीद कर रहा था, बट उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला है। वहीं पे मैं साउंड क्वालिटी में एक बात कह देना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है आपको AAC तक का सपोर्ट देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पे जो है अगर आपके फ़ोन में AAC का सपोर्ट है तो आप यहाँ पे AAC को ऑन कर सकते हैं और आपको जो है काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी सुनने में आ जाएगी। आगे बढ़ते हैं चार्जिंग एंड बैटरी लाइफ की तरफ। यहाँ पे जो है Realme वालों ने इस बार ना ही बड्स का और ना ही केस का यहाँ पे जो है बैटरी लाइफ बताया है।
यहाँ पे इसके बैटरी क्वांटिटी के बारे में पता चल गया है। इसके केस में आपको मिलता है 400 mAh का बैटरी। अब गाइस ये मुझे कहाँ से पता चला है, इसके केस के लिड के अंदर आपको देखने को मिलता है, काफ़ी छोटा छोटा यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है 400 mAh करके। अब मुझे यार यहाँ पे Realme वालों से पूछना है कि ऐसा क्यों, यहाँ पे इनको जो है सिंपली वेबसाइट पे लिखने, आ, लिखना चाहिए इस बैटरी क्वांटिटी के बारे में कि इसके केस में जो है 400 mAh की बैटरी मिलती है। ऐसा ये लोग जो है पहले किया करते थे, बट गाइस अभी जो है इन्होंने बैटरी का जो mAh है वो छुपाना चालू कर दिया है।
बट गाइज यहाँ पे इन्होंने कुछ चीज़ें क्लेम करी है कि अगर आप 10 मिनट के लिए इसे चार्ज करते हैं तो गाइज ये आपको 3 घंटे का प्लेबैक टाइम दे सकता है विथ चार्जिंग केस। तो गाइज ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे अगर आप ANC on करके रखते हैं और 50% वॉल्यूम पे रखते हैं तो गाइज यहाँ पे कंपनी ने क्लेम करा है कि आपको जो है 20 आवर्स का प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा with ANC on and with charging case. But guys अगर यहाँ पे आप ANC off रखते हैं तो गाइज यहाँ पे आपको 28 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा अगर आप ANC off रखते हैं विथ चार्जिंग केस। तो गाइज यहाँ पे ये जो चीज़ है मुझे थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजिंग लगा है। तो गाइज यहाँ पे ये जो चीज़ है ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग यहाँ पे इन्होंने कर दी है। यहाँ पे इनके वेबसाइट पे ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। हालांकि दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि ये आपको जो है एक दिन का max to max battery backup दे सकता है, चाहे आप ANC के साथ इसे यूज़ करें या फिर ANC को ऑफ रखें। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इनमें जो है आपको फास्ट चार्जिंग के साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है USB type C का पोर्ट। पिछले बार जो है यहाँ पे माइक्रो USB port दिया था Realme Buds Q में, इस बार जो है इन्होंने यहाँ पे पाँच सौ रुपये ज़्यादा हमसे लेकर के यहाँ पे USB type C का पोर्ट फाइनली दे दिया है। ओवरऑल मैं इसको चार्जिंग के मामले में देना चाहूंगा four point two out of five. कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो है आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है, साथ ही साथ यहाँ पे कॉलिंग में भी आपको नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ जो है यहाँ पे आपको जो है गेमिंग मोड देखने को मिलता है जिसका 88 ms का सुपर लो लेटेंसी मोड है। बट गाइस यहाँ पे ये गेमिंग मोड जो है काफ़ी अच्छा लगा है मुझे as compare to the price. यहाँ पे प्राइस के हिसाब से गेमिंग मोड काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। 2500 रुपीज़ के अंडर में कोई भी हेडफोन या फिर कोई भी TWS अगर आपको गेमिंग मोड दे रही है इतना अच्छे क्वालिटी का, तो ये जो है काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे इसका गेमिंग मोड यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। तो अगर आप एक गेमर है तो आप इन्हें ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। बट गाइज आपको फिर भी जो है थोड़ा बहुत लेटेंसी महसूस होगा अगर आप एक काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल या फिर हाई टीयर वाले प्लेयर है तो। वैसे यार इसका नॉइस कैंसिलेशन की अगर मैं थोड़ा सा डिटेल में बात करना चाहूँ तो गाइस यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन मैंने ट्राई करा, यहाँ पे रूम में फ़ैन ऑन करके, तो वो जो है वो तो बिल्कुल भी काम नहीं करा। तो यहाँ पे मैंने जो है बाहर जाके ट्राई करा तो गाइस यहाँ पे बाहर भी जो है इसने कुछ ज़्यादा कैंसिल आउट नहीं कर पाया है। और गाइस यहाँ पे आपको माइक का सैंपल मैं आगे दे दूंगा, वो आप सुन के जज कर सकते हैं कि कैसा आपको जो है इसके माइक में नॉइस कैंसिलेशन सुनने में आ रही है। बाकी इसका जो एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन है वो उतना कुछ खास काम करता हुआ नहीं दिखा है। और बट गाइज यहाँ पे इसका ट्रांसपेरेंसी मोड जो है वो बहुत ही अच्छा काम करता हुआ दिखा है। यहाँ पे आपको Realme Link ऐप के साथ जो है इसका कंपैटिबिलिटी देखने को मिलती है, जहाँ पे आप जो है इसके ट्रांसपेरेंसी मोड को ऑन कर सकते हैं। साथ ही साथ वहाँ पे आप गेमिंग मोड भी ऑन कर सकते हैं और वहाँ पे Realme Link के ऐप में जा करके आप जो है इसके टच कंट्रोल्स को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो गाइज ये जो चीज़ें यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है। Realme Link ऐप जो है यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड कर देता है।
तो गाइस अभी अभी जो आवाज़ सुन रही है रिकॉर्ड हो रहा है इसी के माइक्रोफोन से। वहीं पे अगर मैं बात करूँ इसमें जो है आपको नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है, ऐसा Realme वालों ने कहा है इसके कॉलिंग में। तो यहाँ पे आप सुन करके जज कर सकते हैं कि किस प्रकार का आपको यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों मैं जो है अभी इंडोर कंडीशन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आपको ज्यादा कुछ साउंड तो सुनने में नहीं आ रहा होगा। बट गाइस यहाँ पे पीछे की तरफ एसी ऑन है और गाइस यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे जल्दी से फैन भी ऑन कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे फैन ऑन हो चुका है और आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कितना इसमें जो है नॉइस कैप्चर हो रहा है। मुझे जो है इसका नॉइस, नॉइस कैंसिलेशन उतना कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगा है। बाकी आप यहाँ पे सुन करके मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको कितना अच्छा लगा है इसके माइक्रोफोन का नॉइस कैंसिलेशन।
तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं मेरी ओपिनियन की Realme Buds Q2 के ऊपर, तो गाइस यहाँ पे जो है मुझे ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लग रहे थे ऑन पेपर। बट गाइस जैसे मैंने इनको यूज़ करा है तो थोड़ा सा यहाँ पे जो उम्मीदें थी मेरी इनसे वो थोड़ा सा यहाँ पे कम होता हुआ दिखा है। इनके एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन उतने कुछ खास नहीं है और जो फिटिंग है इस बार जो जैसे कि मैंने आपको कहा कॉस्ट कटिंग करा गया, थोड़ा सा ईयर टिप्स में थोड़ा सा उतना अच्छा फिटिंग दिखने को नहीं मिला है मुझे। तो गाइस आप इन्हें जिम वगैरह में या फिर रनिंग वगैरह में यूज़ नहीं कर सकते हैं। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इनमें जो है काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी दी गई है, बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी देखने को मिलता है, गेमिंग का लेटेंसी जो है वो भी आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। तो ओवरऑल जो है मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये जो चीज़ है ये आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलती है। ये जो है मैं आपको रिकमेंड करूँगा अगर आप सिर्फ नॉर्मली गेमिंग करते हैं या फिर आप जो है मूवी वगैरह देखते हैं तो। बाकी जिम वगैरह के लिए ये मैं रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं करूँगा। तो गाइस इतना था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो गाइस नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।